नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं 24 मार्च से दो पालियों में होगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने वार्षिक माध्यमिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 की समय सारणी जारी कर दी है। परीक्षा दो पालियों में ली जाएगी। पहली पाली में ओएमआर सीट के माध्यम से, जबकि दूसरी पाली की परीक्षा उत्तर पुस्तिका में ली जाएगी। पहली पाली की परीक्षा सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से ग्यारह बजकर बीस मिनट तक होगी, जबकि दूसरी पाली की परीक्षा ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट से एक बजकर पाँच मिनट तक होगी। वहीं इंटरमीडिएट की पहली पाली की परीक्षा दो बजे से तीन बजकर पैंतीस मिनट तक और दूसरी पाली की परीक्षा तीन बजकर चालीस मिनट से पाँच बजकर बीस मिनट तक होगी। बता दें कि माध्यमिक परीक्षा 24 मार्च से 20 अप्रैल तक पहली पाली में, जबकि इंटरमीडिएट की परीक्षा 24 मार्च से 25 अप्रैल तक दूसरी पाली में होगी। Jharkhand के कई इलाकों में 24 से 26 फरवरी तक बारिश के आसार हैं। इस दौरान वज्रपात भी हो सकता है। इसको लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। विभाग की माने तो मौसम के मिजाज में यह बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के कारण हो रहा है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि 24 फरवरी से राज्य के कई इलाकों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। विभाग की माने तो गुरुवार को Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में बारिश होगी। वहीं शुक्रवार और शनिवार को पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां के अलावा देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में वज्रपात और बारिश के आसार हैं। इस समय Ranchi का न्यूनतम तापमान 15 से 16 और अधिकतम 29 से 30 डिग्री सेल्सियस तक रहेगा। जैक बोर्ड इंटर प्रैक्टिकल परीक्षा 3 मार्च से 22 तक। इंटरमीडिएट विज्ञान, वाणिज्य और कला संकाय के लिए प्रैक्टिकल परीक्षा की तिथि 3 मार्च से 22 मार्च तक दोनों पालियों के लिए तय की गई है। जैक से प्रैक्टिकल परीक्षा से संबंधित सामग्री प्राप्त करने के लिए 28 फरवरी से 2 मार्च तक तय किया गया है। वहीं माध्यमिक परीक्षा के लिए प्रायोगिक परीक्षा और आंतरिक मूल्यांकन के लिए 27 अप्रैल से 6 मई तक तिथि निर्धारित की गई, जबकि इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए 4 मार्च से 23 मार्च निर्धारित किया गया है। संसद रत्न पुरस्कार 2022 के लिए जमशेदपुर सांसद विद्युत वरण महतो सहित 11 एमपी चयनित। जमशेदपुर से भाजपा सांसद विद्युत वरण महतो सहित 11 सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार 2022 के लिए चयनित किया गया है। इसमें लोकसभा के 8 और राज्यसभा के 3 सांसद शामिल हैं। प्राइम पॉइंट फाउंडेशन ने इन सांसदों का चयन किया है। भाजपा सांसद विद्युत वरण महतो का वर्तमान में दूसरा कार्यकाल है। इसके पहले सोलहवीं लोकसभा चुनाव में वर्ष 2014 में पहली बार जमशेदपुर सीट से सांसद बने थे। सांसद श्री महतो इससे पूर्व पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरगोड़ा विधानसभा क्षेत्र से विधायक भी रह चुके हैं।
Jharkhand में एक अप्रैल से नई शराब नीति लागू। Jharkhand में एक अप्रैल से नई शराब नीति लागू करने की तैयारी पूरी कर ली गई है। उत्पाद विभाग ने शराब नीति का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। अब उसे कैबिनेट में भेजने की प्रक्रिया की जा रही है। नई उत्पाद नीति में act bar policy, wholesale policy, retail policy व कंट्री लीकर पॉलिसी में परिवर्तन का प्रस्ताव तैयार किया गया। नई उत्पाद नीति में रिटेल पॉलिसी को भी बदला जाएगा। शराब का खुदरा कारोबार जेएसबीएल के माध्यम से होगा। जेएसबीएल प्लेसमेंट एजेंसी के जरिए दुकानों का संचालन करेगा। प्लेसमेंट एजेंसी के लिए सरकार टारगेट फिक्स करेगी। खूंटी में 210 परिवार को मिलेगा आवास। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने बुधवार को खूंटी शहर के जमुआ दाग में प्रधानमंत्री आवास योजना के घटक तीन के तहत किफायती आवास योजना का शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि पीएम मोदी ने 2022 तक सभी को पक्का आवास देने की घोषणा की है। इसी के तहत खूंटी में किफायती आवास के लिए भूमि पूजन हो रहा है। शहर के भूमिहीन लोगों को अच्छा फ्लैट मिलेगा। यह आवास योजना केवल सर ढकने की योजना नहीं, एक साथ करीब 210 परिवार साथ रहेंगे। बोकारो में ठेका मजदूरों ने किया अर्धनग्न प्रदर्शन। काम से बैठाए गए ठेका मजदूरों को काम पर वापस लेने की मांग को लेकर इंगोट मोल्ड फाउंडेशन के ठेका मजदूरों ने बोकारो इस्पात कामगार यूनियन और एटक के बैनर तले गांधी चौक चार पर अर्धनग्न प्रदर्शन किया। इस दौरान वेतन भुगतान, तीन साल का गेट पास, न्यूनतम वेतन गारंटी, सीएलसी नियम का शत प्रतिशत पालन करने और ठेकेदार बदले पर मजदूर वहीं रहे का सिद्धांत लागू करने की मांग की गई। बुलबुल जंगल में अब सिर्फ चार बड़े नक्सली। लोहरदगा लातेहार सीमा पर बुलबुल जंगल में चौतरफा घिरे नक्सली अब हिम्मत हारने लगे हैं। अब इन इलाकों में सिर्फ चार बड़े नक्सली बचे हैं, जिनमें पंद्रह लाख इनामी रविंद्र गांझू, पंद्रह लाख इनामी छोटू खेरवार, दस लाख इनामी मुनेश्वर गांझू और दो लाख इनामी लाजिम अंसारी शामिल हैं। इनमें सभी साथी पकड़े जा चुके हैं, कुछ मारे भी जा चुके हैं और कुछ घायल हैं। प्राइवेट कंपनियों की नौकरियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण के लिए Jharkhand सरकार ने बनाई नियमावली। Jharkhand सरकार ने निजी क्षेत्र की नौकरियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण को लेकर विधेयक को विधानसभा से पास करा लिया था, लेकिन इसके लिए नियमावली नहीं बन सकी थी। अब इस मामले में नियमावली बनकर तैयार है और इस पर कार्मिक विभाग से सहमति भी ले ली गई है। गुरुवार को कैबिनेट की बैठक में इस पर मुहर लगने की संभावना है। इसके साथ ही कैबिनेट की बैठक में रिम्स के शैक्षणिक पदों में एसटी और एससी बिरादरी को मिलने वाली प्रोन्नति पर रोक को हटाने से संबंधित प्रस्ताव भी लाया जा सकता है।
Jharkhand में कोरोना के बासठ नए केस मिले हैं, जबकि छियासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या छह सौ तेईस है। भारत में तेरह हज़ार दो सौ इकतीस नए केस मिले हैं, जबकि सत्ताईस हज़ार नौ सौ उनचास मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छियालीस हज़ार दो सौ अठासी है।